Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों आज बात करेंगे कुषाण वंश के सिक्कों के बारे में, जिसको बोला जाता है कृषापण। कृषापण प्राचीन समय में प्रयुक्त होने वाला स्वर्ण का सिक्का था। जातकों से यह सिद्ध होता है कि बुद्ध के समय सिक्कों का प्रचलन हो चुका था। इन सिक्कों को निष्क, कृषापण तथा स्वर्ण, कंस, पाद, मास, मासक और काकड़ कहा जाता था। सम्राट नपहन ने समय स्वर्ण कृषापण का विनिमय दर एक दस इस टू पैंतीस था। आगे बात करते हैं तो दोस्तों, जैसे कि कृषापण प्राचीन भारत के विभिन्न राज्यों में प्रचलित सिक्का था और जातक प्रणाली के व्याकरण और चाणक्य के अर्थशास्त्र में रजत और ताम्र के सिक्कों को कृषापण कहा जाता था, जो कि निर्माण धातु इसमें सोना, चांदी और रजत, तांबा होता था। आगे हम बात करते हैं तो दोस्तों, जातकों से यह प्रतीत होता है कि कृषापण चांदी या तांबे का सिक्का रहा होगा तथा कृषापण के अन्य अनेक वस्तुओं की कीमत तय होती थी। उदाहरणतः ग्रामीण चंड जातक से पता चलता है कि एक जोड़ी एक जोड़ी बैल की कीमत चौबीस कृषापण थी तथा एक गधे का मूल्य प्रायः आठ कृषापण था होता था। कंठ कुच्छी जातक में वर्णन मिलता है कि अच्छी जाति के घोड़े की कीमत प्रायः एक हज़ार से छः हज़ार कृषापण तक होती थी और महावेसेंतर जातक में काशी के बहुमूल्य वस्त्रों की कीमत एक लाख कृषापण बताई गई है। अच्छी नस्ल के कुत्ते का मूल्य एक कृषापण था। कंड जातक में काशी के व्यापारियों ने 500 गाड़ियों का मरुस्थल पार करने के लिए प्रति बैल दो कृषापण दिए तथा अर्धमासक या मासक एक दिन की मजदूरी होती थी। अब बात करते हैं बुद्ध काल में प्रचलन। महात्मा बुद्ध के समय अत्यंत प्राचीन काल से चली वस्तु विनिमय प्रणाली थोड़ी बहुत मात्रा में प्रचलित थी, ऐसा जातक ग्रंथों के अध्ययन से प्राप्त होता है। क्योंकि बौद्ध भिक्षु अर्ध संग्रह और उसका स्पर्श नहीं करते थे, विनिमय वस्तु विनिमय करते थे, इससे साधन को वे ज़्यादातर अपनाते थे। जातकों के काल तक चावल एक परिणाम वस्तुओं के विनिमय का रूप में प्रचलित था, किंतु बुद्ध काल के सिक्कों के प्रचलन का पक्का प्रमाण मिलता है और कई अवसरों पर ऐसा प्रतीत होता है कि सिक्कों के रूप में अनेक वस्तुओं के मूल्य निश्चित हुआ करते थे। जातकों के अध्ययन से यह भी सिद्ध होता है कि उस समय सिक्कों का प्रचलन हो चुका था। इन सिक्कों को निक कहाँ पर स्वर्ण, कांस्य, पाद, माशक और काकड़ कहा जाता था। इसमें निष्क सोने का सिक्का था जो प्रारंभ में आभूषण के रूप में प्रयुक्त होता था। स्वर्ण जैसे नामों से स्पष्ट है कि एक सोने का सिक्का था, संभवतः इसी ही हिरण्य भी कहा करते थे। Thanks for watching and sharing.